Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गेहूं के आटे का बहुत ही टेस्टी और यूनिक नाश्ते की रेसिपी, जिसे आप समोसा रोल भी बोल सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और आप इसे बहुत आसानी से बना भी सकते हैं। तो चलिए आज की इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका डो लगाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कटोरी गेहूं का आटा लिया है। आप चाहे तो इसे मैदा से भी बना सकते हैं, लेकिन हम इसे गेहूं के आटे से आज बनाएंगे। तो आप अपने अनुसार गेहूं का आटा ले लीजिए, आपको जितने क्वांटिटी में ये नाश्ता बनाना हो। तो अब क्या करेंगे कि इसमें थोड़ा सा अजवाइन ऐड करेंगे। तो हथेली पर इस तरीके से ना थोड़ा सा इसको मसल कर डालेंगे ताकि इसका फ्लेवर इन्हेंस होकर आए। और उसके बाद इसमें आधी छोटी चम्मच नमक ऐड करेंगे और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा तेल ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को ना अच्छे से मसलते हुए मिक्स कर लेंगे। अब इसमें आपको कितना मोयन डालना है वो आपको मिक्स करने के बाद ही पता चलेगा। तो ये देखिए, मिक्स करने के बाद ना आपको इस तरीके से बांध कर देखना है मुट्ठी में। तो देखिए यहाँ पर ये जो है ना अच्छे से बंध रहा है, इसका मतलब है कि इसमें मोइन हमें और नहीं डालना है, बस इतना ही डालना है कि ये अच्छे से इस तरीके से बंध जाए। अब हम क्या करेंगे कि इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका टाइट सा डो लगाकर तैयार करेंगे। रोटी का आटा जैसे लगाते हैं ना, उससे थोड़ा सा टाइट लगाना है। ये देखिए मैंने इसका आटा लगाकर तैयार कर लिया है और आप देख सकते हैं कि मैंने इसका जो डो लगाया है ना थोड़ा सा टाइट ही लगाया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डालेंगे और चारों तरफ इसके लगा देंगे, क्योंकि हम इसको रेस्ट पर रखेंगे ना तो ताकि ये सूखे ना ऊपर से, इसीलिए इसको इस तरीके से चारों तरफ तेल लगा करके ढक कर रख देंगे। तो जब तक ये आटा रेस्ट करेगा ना तब तक हम इसके आगे की तैयारी भी कर लेंगे। अब यहाँ पर हम गैस ऑन करेंगे और इसके ऊपर मैंने एक कढ़ाई रखा है, आप पैन में भी ये काम कर सकते हैं। थोड़ा सा क्या करेंगे ना कि इसमें मूंगफली के दाने डालेंगे और इसको रोस्ट कर लेंगे। और जब ये रोस्ट हो जाएगा ना इसके छिलके निकाल लेंगे और उसके बाद क्या करेंगे कि इसे खलबट्टे में डाल करके हल्का सा दरदरा कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से ना थोड़ा सा इसको दरदरा सा कर लेना है। अब दोबारा से कढ़ाई में क्या करेंगे कि थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा और आधी छोटी चम्मच हम इसमें सरसों के दाने डालेंगे और आधी छोटी चम्मच यहाँ पर मैं सौंफ डाल रही हूँ और आधी छोटी चम्मच हम इसमें साबुत धनिया डालेंगे, जिसको कि थोड़ा सा मसल कर डालना है। अब यहाँ पर हमें लहसुन अदरक को कूट कर डालना है या फिर आप इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। मैंने एक चम्मच इसमें कूटा हुआ लहसुन और अदरक डाला है। अब इन सारी चीज़ों को ना तेल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बस कुछ सेकंड्स के लिए इन सारी चीज़ों को ना अच्छे से भून लेना है। और उसके बाद हम इसमें कटे हुए प्याज ऐड करेंगे। अब प्याज को हमें अच्छे से भून लेना है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए इतना ही हमें इसको भून लेना है।
तो यहाँ पर देखिए मैंने प्याज को अच्छे से भून लिया है, इसका कलर जो है हल्का सा आपको चेंज दिख रहा होगा। तो बस इतना ही हमें प्याज को भूनना है और उसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा जीरा पाउडर। उसके बाद इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं आधी छोटी चम्मच नमक अभी डाल रही हूँ, बाकी का नमक हम बाद में ऐड करेंगे। और अब इसमें आधी छोटी चम्मच अजवाइन ऐड करेंगे और आधी छोटी चम्मच कलौंजी भी इसमें ऐड कर लेंगे। बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और बस एक मिनट के लिए इसे भून लेना है। तो ये देखिए ये सारे मसाले और प्याज वगैरह अच्छे से भून गए हैं। अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और अपने आगे की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिया है उबले हुए आलू, जिसको कि मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। तो इस उबले हुए आलू में हम क्या करेंगे कि जो हमने प्याज को भूना था ना, प्याज और मसाले, तो इन सबको हम इसमें डाल देंगे। और अब हमने जो मूंगफली के दाने को थोड़ा सा दरदरा करके रखा था ना, इसे भी डाल देंगे। और अब इसमें हम बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं थोड़ा सा धनिया का पत्ता बचा ले रही हूँ क्योंकि हमें इसकी आगे ज़रूरत पड़ेगी। और अब मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच नमक और डाल रही हूँ क्योंकि नमक मैंने पहले कम ही डाला था। और बस इन सारी चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स कर लेना है और इस तरीके से हमारा बहुत ही टेस्टी आलू का मसाला बनकर तैयार हो गया है। इस तरीके से आप आलू का मसाला बनाकर देखिएगा, बहुत टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और वीडियो पसंद आ रही हो फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए अभी इसे साइड में रख देते हैं और इसके आगे की तैयारी करते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने थोड़े से चावल को भिगो कर रखा था और ये काफ़ी अच्छे से फूल गया है। तो आप इसे दो से तीन घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे तो अच्छे से फूल जाता है। अब क्या करेंगे कि हम इसको मिक्सी की जार में डालेंगे और इसका अच्छा सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर लेंगे ताकि जो इसका पेस्ट बने ना एकदम स्मूथ बनकर तैयार हो। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसका पेस्ट बना लिया है। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ क्योंकि मिक्सी की जार में चावल का पेस्ट लगा हुआ था, तो इस तरीके से डाल देंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच मैदा। आप चाहे तो यहाँ पर गेहूँ का आटा भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद मैं आधा चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ, साथ में थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। और उसके बाद हमने जो बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता बचा कर रखा था ना, उसे भी इसमें ऐड कर लेंगे। और बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पर मैं एक चीज़ और ऐड कर रही हूँ, अगर आपको पसंद हो तो आप इसमें ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं इसमें एक चम्मच सफ़ेद तिल ऐड कर रही हूँ। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा बहुत ही बढ़िया सा घोल बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो अभी इसे भी हम साइड में रख देते हैं। और अब क्या करेंगे ना कि हमने जो आटा को रेस्ट पर रखा था उसे एक बार मसल लेंगे और इससे लोई तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैं दो बड़े-बड़े साइज़ के लोई तैयार कर रही हूँ।
ताकि हमारा नाश्ता जल्दी से बन करके तैयार हो जाए। देखिए मैंने दो लोई इस तरीके से तैयार कर लिया है। अब क्या करेंगे कि हम किचन काउंटर पर ही इसको बेल कर तैयार कर लेंगे। तो पहले आप किचन काउंटर को अच्छे से क्लीन कर लीजिए। उसके बाद थोड़े से आटे की डस्टिंग करेंगे और इस पर इस तरीके से इसको बेल लेंगे। बिल्कुल रोटी के जैसा पतला बेल करके इसको तैयार करना है। तो ये देखिए मैंने इसको बेल लिया है और आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल रोटी के जैसा ही इसको बेल करके तैयार किया है, लेकिन थोड़े से बड़े साइज़ में मैंने बेला है ताकि हमारा नाश्ता जल्दी तैयार हो जाए। अब हमने जो आलू मसाला बनाकर रखा था ना, उसको इस पर इस तरीके से रख देंगे और चारों तरफ इस तरीके से स्प्रेड कर लेंगे। चारों तरफ फैला लेना है अच्छे से इस तरीके से आलू वाले मसाले को। और उसके बाद क्या करना है कि इधर से एक तरफ से पकड़ करके इसको रोल कर लेना है। ये देखिए, और लास्ट में आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा सा पानी लगा लेंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए और फ्राई करते टाइम खुले ना। और उसके बाद इसको अच्छे से रोल कर लेंगे, थोड़ा सा हल्का सा चपटा कर लेंगे इस तरीके से। और अब इसको छोटे-छोटे पीसेज में कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से इसको कट कर लेना है। काफ़ी बढ़िया नाश्ता बनकर तैयार होता है। आपको इसे खाने के बाद ना बिल्कुल समोसे वाली फीलिंग आएगी। तो आप एक बार इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा, बनाना भी बहुत आसान है। तो ये देखिए इस तरीके से हमें ना सारे नाश्ते को बनाकर तैयार कर लेना है और उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने से पहले हमें क्या करना है कि हमने जो चावल के आटे वाला घोल बनाया है ना, उसमें हमें इसे डीप करना है इस तरीके से और उसके बाद इसे फ्राई करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने तेल को पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था और तेल अच्छा खासा गर्म हो गया है। और अब हम क्या करेंगे ना कि इसमें अपने नाश्ते को एक एक करके डाल देंगे और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो फ्लेम को आप मीडियम टू हाई पर रखिएगा और अच्छे से इसको क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लीजिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारा नाश्ता है अच्छे से फ्राई हो गया है। इस पर एक अच्छा सा कलर भी आ गया है और बहुत बढ़िया सा क्रिस्पी हो गया है। तो इसे हम निकाल लेते हैं और बाकी के नाश्ते को भी इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। और ये लीजिए, ये हमारा बहुत ही टेस्टी gehu ke aate ka nasta बन करके तैयार हो गया है। आप इसे समोसा रोल भी बोल सकते हैं। बहुत बढ़िया खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। काफ़ी क्रिस्पी नाश्ता बन करके तैयार होता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये देखिए, आप इसे टोमेटो केचप के साथ खा सकते हैं या फिर हरी धनिए की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो आप इस रेसिपी को कब ट्राई कर रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको ये रेसिपी कैसी लगी वो भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड्स तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।